चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो ये पापड़ को लेकर है। अगर आप भी मेरी तरह साल भर के लिए पापड़ स्टोर करके रखते हैं और फ्रिज में पापड़ स्टोर नहीं करना चाहते हैं तो आज की टिप आप देख लीजिए। ये देखिए पापड़ है एकदम फ्रेश और मैं ढेरों पापड़ इसी तरह से स्टोर करके रखती हूँ। सबसे पहले तो आपको एयरटाइट कंटेनर में ही इसे स्टोर करना है ताकि हमारे पापड़ एकदम फ्रेश रहे। और दूसरा एक ऐसा ट्रिक बताऊँगी जिससे आपके पापड़ फ्रेश रहेंगे, ना ही इसमें कीड़े पड़ेंगे, ना ही ये ख़राब होंगे, यानी कि फंगस वगैरह भी नहीं लगेगा। इसके लिए आप ले लें टिश्यू पेपर। आप कपड़ा भी ले सकते हैं बट टिश्यू पेपर अच्छा रिजल्ट देगा फ्रेंड्स। इसके बाद मैं इसमें आधा चम्मच के करीब डाल रही हूँ मेथी दाना। जो मेथी दाना होता है ना, बस वही ले लिया है। और टिश्यू पेपर को आपको इस तरह से फोल्ड करना है जैसे मैं बता रही हूँ। आपको इसका एक पॉकेट जैसा बना लेना है। अगर आप कपड़े में डाल रहे हैं तो आप उसका एक पोटली, छोटा सा पोटली बना सकते हैं। ये देखिए मैं इस तरह से फोल्ड करी हूँ और ये जो सीरा है मैं इसके अंदर इस तरह से डाल दूँगी ताकि एक पॉकेट जैसा बन जाए और मेथी दाना इधर उधर बिखरे नहीं। तो आप क्या कर सकते हैं, पापड़ के बीच में या इस तरह से साइड में रख सकते हैं। इससे बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं लगता पापड़ को और मॉइस्चर नहीं लगने की वजह से पापड़ फ्रेश रहते हैं। और एयर टाइट कंटेनर बंद करने के बाद आप ये देखिए थोड़ा सा खोलिए, उठाइए ताकि हवा बाहर निकल जाए और फिर बंद कर दीजिए। तो यही है फ्रेंड्स सही तरीका एयर टाइट कंटेनर को बंद करने का। तो अगर आप इतना छोटा सा काम कर देंगे ना, साल भर आपके पापड़ एकदम फ्रेश रहेंगे। कैसी लगी टिप कमेंट करिए। चलिए फ्रेंड्स अगली टिप डेफिनेटली आपको पसंद आएगी। तो मार्केट में मिलने वाला कंडेंस मिल्क क्या हम घर पे बना सकते हैं? जी हाँ, हम बना सकते हैं और वो भी बिना प्रिजर्वेटिव के। तो यहाँ मैंने एक लीटर दूध रख दिया है। कोई भी दूध ले ले, फुल क्रीम, स्किम मिल्क, गाय का दूध, कोई भी दूध ले ले, उससे आप आराम से कंडेंस मिल्क घर पे बना सकते हैं। इसे गर्म करने रख दिया है और जो ऊपर मलाई आती है वो आपको इस तरह से निकाल लेना है। हमें इस रेसिपी के लिए मलाई नहीं चाहिए। अभी मैंने हाई फ्लेम किया है और दूध में अभी बॉईल नहीं आया है। जब दूध में बॉईल आने लगे तब हमें गैस का फ्लेम लो कर लेना है और इसके लिए आप मोटे तले का ही बर्तन लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि नीचे तले में दूध लगे नहीं। देखिए बॉईल आ गया है, मैंने फ्लेम लो कर लिया है। अब लो फ्लेम पे एटलीस्ट हमें छः से सात मिनट इसे पकाना है। तब आपको इस तरह से इसके ऊपर मलाई का लेयर मिलेगा, वो हमें निकाल लेना है। अगर आप मलाई अंदर डालेंगे तो ये दानेदार बनेगा। आपने देखा ही होगा कंडेंस मिल्क कितना स्मूथ होता है, क्रीमी टेक्सचर होता है। तो उसके लिए हमें मलाई नहीं चाहिए। तो आप ये मलाई को घी बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और इसको कंटिन्यूसली मैं चलाती जाऊँगी। ये देखिए इस तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, और तीन मिनट हो चुके हैं और दूध थोड़ा रिड्यूस होने लग गया है। तब मैं इसमें एक कप शुगर ले लूँगी और आधा ही शुगर अभी डालूँगी। इस तरह से अगर आप डालते हैं आधा शुगर अभी आधा शुगर बाद में, अगर रबड़ी बनाने के टाइम पे भी, तो भी आपका जो रबड़ी का कलर है वो बहुत ही बढ़िया आता है। और एक साथ इसका टेम्परेचर डाउन भी नहीं होता क्योंकि दूध गर्म है। अगर एकदम से हम शुगर डाल देते हैं तो वो थोड़ा सा ठंडा हो जाता है।
इसके बाद हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब बेकिंग सोडा। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने सही सुना, ये प्रिजर्वेटिव का काम करेगा फ्रेंड्स। एक चौथाई बेकिंग सोडा डालने से इसमें एक उफान सा आएगा तो बर्तन आप थोड़ा बड़ा लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि दूध नीचे ना आए। तो इस बात का ज़रूर ध्यान दीजिएगा। और बेकिंग सोडा जब आप डालेंगे तो दूध हल्का सा येलोइश कलर का दिखने लगेगा। ये देख सकते हैं आप, इसे कंटिन्यूसली चलाते ही रहिएगा। अगर आप थोड़े दिन के लिए बाहर जा रहे हैं, आपके घर पे दूध बच गया है, तब भी आप ये वाली ट्रिक फॉलो कर सकते हैं। बेकिंग सोडा थोड़ा डाल के इसे गर्म करके ठंडा करके फ्रिज में रख देंगे तो हफ्ते दस दिन आपका दूध खराब भी नहीं होगा। तो ये वाली ट्रिक आप याद रखिएगा। और बेकिंग सोडा प्रिजर्वेटिव का भी काम करता है, इससे दूध का स्वाद भी खराब नहीं होता है। अब मैं जो बची हुई चीनी थी वो भी डाल दूंगी। मैंने दो चम्मच के करीब बचा ली है। वैसे आप आपके हिसाब से कम ज़्यादा शुगर को कर सकते हैं। अब इसे कंटिन्यूसली हम चलाते जाएंगे और जो मलाई आएगी वो आप निकालते जाइएगा फ्रेंड्स, क्योंकि मलाई हमें इसमें नहीं चाहिए। तो ये देखिए इसका कलर किस तरह से हो गया है और मैंने साइड से मलाई सारी स्क्रेप कर ली है फ्रेंड्स। ये देखिए, ये देखिए क्या कलर आया है। तो 20 से 25 मिनट लग जाएंगे आपको ये टेक्सचर आने में। जब ये इस तरह का कलर आ जाए तब आप गैस को ऑफ कर ले, क्योंकि ठंडा होने के बाद थोड़ा सा और गाढ़ा होगा। तो चलिए अब इसे ठंडा होने देते हैं, फिर आपसे मिलती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ठंडा हो चुका है। तो मैंने यहाँ कोई ब्लेंडर, कोई मिक्सी, किसी का यूज़ नहीं किया है। परफेक्ट क्रीमी टेक्सचर मिला है, है ना, लग रहा है ना ये एकदम मार्केट जैसा कंडेंस मिल्क। ये देखिए लग तो रहा है फ्रेंड्स, टेस्ट भी उतना ही लाजवाब। घर पे अगर आप बना के रखते हैं तो ये एक महीने तक एकदम अच्छी तरह से चलता है फ्रेंड्स, और बहुत ही आसान तरीके से आप इसे घर पे बना सकते हैं। बेकिंग सोडा जो हमने डाला है उसकी वजह से ये प्रिजर्व भी रहता है, बट आप इसको फ्रिज में ही स्टोर करें फ्रेंड्स। ये देखिए इसका टेक्सचर कितना क्रीमी और स्मूथ है। तो बिना छाने अगर इस तरह से परफेक्ट कंडेंस मिल्क आप 30 मिनट के अंदर घर पे बना सकते हैं, वो भी सस्ते में, तो क्या बात है। एक लीटर में लगभग 200 से 250 एम एल के करीब ये कंडेंस मिल्क बना है। बहुत सारे त्यौहार आ रहे हैं, अभी काम लगने ही वाला है फ्रेंड्स। कैसी लगी ये टिप ज़रूर कमेंट करिए। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप डेफिनेटली आपको पसंद आने वाली है। तो आज मेरा कचौरी खाने का मन है। क्या आपका भी कभी ऐसा मन हो जाता है कि मुझे कुछ खाना है बट आपको बनाना नहीं है? तो आज मैं गुथे हुए रोटी के आटे के साथ आपको कचौरी बनाना बताऊंगी, वो भी बिना डीप फ्राई किए। तो मैंने छोटा सा रोटी बेल लिया है, उस पर थोड़ा सा घी लगा दिया है। स्टफिंग डाल दे, जो भी आप सब्जी बनाते हैं वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने सुबह इसके पराठे बनाए थे, ये फूल गोभी और कैरेट का स्टफिंग है फ्रेंड्स। मैंने हस्बैंड को पराठे बना के दिए थे, बट अभी मुझे और मेरी बेटी को हमें खाना है कचौरी, तो मैं इस तरह से कचौरी बना रही हूँ। तो इसे दबा देना है इस तरह से, जैसे मैंने आपको बताया। इसके बाद सूखा आटा ले ले और हल्के हाथों से आप इसको बेल ले। इस तरह से करने से स्टफिंग एकदम अच्छी तरह से सारी जगह पे फैलती है। लास्ट में आपको बताऊंगी कि कैसी बनी है ये।
तो बिना डीप फ्राई करना है तो आप दो चम्मच ही देसी घी लीजिएगा और इसके ऊपर ये डाल दे बड़ी सी कचौरी। पेट भर जाने वाला है फ्रेंड्स, पर मन नहीं भरेगा, बिलीव मी। सब्जी वगैरह कोई बच्चा नहीं खाता हो या कोई बड़ा नहीं खाता हो, आप अगर इस तरह से दे देंगे ना वो खाने लगेंगे। ये देखिए एक साइड हो गया है, वाह परफेक्ट ब्राउनिंग आई है, परफेक्ट क्रिस्पी हो रहा है। ये देखिए फूल भी रही है, यानी कि ये कचौरी सिर्फ दो चम्मच घी में आप तल रहे हैं, ना ही आपने मैदे का आटा गूंथा है, ना ही आप ने कोई स्टफिंग बनाई है, ना ही आपको तेल चढ़ाना पड़ रहा है। बस रोटी और सब्जी अगर आपके पास हो आप इस तरह से कचौरी को एंजॉय कर सकते हैं। दोनों साइड अच्छी तरह से दबाते हुए आपको कितना क्रिस्पी चाहिए उस हिसाब से आप इसको कर लें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ दो कचौरी बनाई है और एक अडल्ट के लिए आई थिंक सो दो कचौरी इनफ है। ये देखिए वाह क्या परफेक्ट बनी है, एकदम क्रिस्पी है फ्रेंड्स। चलिए कट करके बताना ज़रूरी है ताकि आपको पता चले कि अंदर स्टफिंग एकदम अच्छी तरह से फैली है। ये देखिए, तो गूँथे हुए गेहूं के आटे से अगर आप इस टाइप की कचौरी घर पे बना सकते हैं तो क्या बात, एकदम क्रिस्पी और अंदर तक आप देखिए पूरा फैला हुआ है स्टफिंग, ऐसे नहीं कि एक साइड है। तो बिना कोई झंझट अगर आपका कचौरी खाने का मन है तो आप ये वाली ट्रिक फॉलो कर सकते हैं फ्रेंड्स। कैसी लगी ये ट्रिक आपको फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको आज की Amazing Tips, कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा। कोई भी फीडबैक हो, सजेशन हो या रिक्वेस्ट हो तो मुझे ज़रूर लिख के भेजिएगा। फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ तो एक लाइक कर दीजिएगा। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपको पसंद आई होगी। इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और भी अच्छे वीडियो बनाने के लिए। शेयर कीजिएगा आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे। सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ ताकि सारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Till then take care, bye bye.